नमस्कार, आप देख रहे हैं K news, मैं हूं आपके साथ उमादित्य द्विवेदी और इस वक्त की बेहद अहम खबर का रुख करते हैं। सीधे आपको Delhi लिए चलते हैं, जहां पर जेपी नड्डा से मुलाकात कर रहे हैं yogi adityanath और साथ में दोनों उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य भी पहुंचे हैं, दिनेश शर्मा भी पहुंचे हैं। देखिए, उन्हें बधाई देने का दौर सिलसिला लगातार जारी है। लोग उन्हें पुष्प गुच्छ देकर के बधाई दे रहे हैं।
माइक कहाँ है? हाँ माइक आ जाए इस साइड, इस साइड।
बीजेपी मुख्यालय से सीधे तस्वीरें आप देख रहे हैं। इस वक्त बुके देकर के लोग उन्हें बधाई दे रहे हैं, गले मिल रहे हैं, लोगों का वो हाथ जोड़कर हाथ मिलाकर अभिवादन कर रहे हैं।
अभी सबको मिलने दो, यही एक छोटा सा लगा के रखना। नहीं, इसमें लगा के रख।
देखिए, पीयूष गोयल भी वहां पहुंचे, पुष्पगुच्छ उन्होंने दिया और उन्हें बधाई दी है जेपी नड्डा को। बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं का वहां पर बधाई देने का सिलसिला लगातार जारी है। तस्वीरों में आप देख रहे हैं।
माइक लगा के रखना भाई, निकल जाएंगे, नहीं निकालेंगे।
अब आ गए हैं yogi adityanath, देखिए जेपी नड्डा से मुलाकात करने के लिए। अमित शाह भी वहां पर पहुंचे।
भाई साहब, माइक रखो, साइड हो जाओ, साइड हो जाओ।
yogi adityanath, पीयूष गोयल, बीजेपी के दिग्गज और वरिष्ठ और विशिष्ट नेतागण इस वक्त बीजेपी मुख्यालय में मौजूद हैं। आप दूसरी तस्वीर देखिए, अमित शाह ने उन्हें एक पेंटिंग दी है जेपी नड्डा को। पेंटिंग इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी अमित दुबे Delhi से जुड़ गए हैं। अमित, इस वक्त क्या कुछ नजारा है वहां का, कौन कौन से दिग्गज पहुंचे? लगभग सभी दिग्गज नजर आ रहे हैं वहां पर। सुमित्रा महाजन हो, अमित शाह हो, yogi adityanath हो, पीयूष गोयल हो, बीजेपी का पूरा का पूरा कुनबा नजर आ रहा है वहां पर।
जी बिल्कुल, देखिए अभी ये तो अगर बीजेपी मुख्यालय की बात करें तो मुख्यालय में लगातार जो है लोगों का तांता लगा हुआ है। बीजेपी की लगभग सभी बड़े नेता हो या छोटे नेता हो, हर कोई बधाई देना चाहता है। और दूसरी बड़ी चीज की संसद का सेशन चल रहा है तो लगभग सभी सांसद जो है वो यहाँ Delhi में मौजूद हैं और यही वजह है कि बीजेपी मुख्यालय में लगातार भीड़ बढ़ती जा रही है। हालांकि जेपी नड्डा जब आज पार्लियामेंट पहुंचे थे तब भी लोगों ने वहां पे बधाई दी और एक एक करके सांसदों ने कार्यकारी अध्यक्ष होने की बधाई दी और उसके बाद ये सिलसिला लगातार यहाँ बीजेपी मुख्यालय में जारी है। जी।
आपका शुक्रिया अमित इस पर तमाम जानकारी देने के लिए। और इसी खबर पर K news संपादक संजय राजन जी हमसे जुड़ गए हैं। संजय जी, ये आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है, जिस तरीके से बीजेपी मुख्यालय में पूरा का पूरा बीजेपी का कुनबा वहां पर मौजूद है। सीएम योगी पहुंचे हैं, साथ ही साथ वहां पर केशव प्रसाद मौर्य पहुंचे हैं, दिनेश शर्मा पहुंचे हैं, बधाइयों का सिलसिला लगातार जारी है।
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपको याद होगा ओम आदित्य, जब हमने चर्चा कर रहे थे उस वक्त भी मैंने कहा था कि ये बड़ा बदलाव हो सकता है कि जेपी नड्डा को राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में ताजपोशी की जाए।
जी हाँ जी
हालांकि ये तय हो चुका है कि अब अमित शाह जो है दिसंबर तक अपने पद पर बने रहेंगे, लेकिन अमित शाह के नेतृत्व में जो कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में जेपी नड्डा की भूमिका होगी वो निश्चित तौर पर काफी अहम मानी जाएगी, क्योंकि इस साल 3 राज्यों में जो चुनाव होने हैं उसमें कहीं ना कहीं एक परीक्षा की घड़ी होगी जेपी नड्डा जी के लिए।
हम्म
जाहिर सी बात है, मैं बात कर रहा हूँ झारखंड की, हरियाणा की और महाराष्ट्र की।
हम्म
इन 3 राज्यों में चुनाव होना है, इसमें देखने वाली बात होती है कि क्या कुछ होता है। लेकिन जेपी नड्डा ने बतौर चुनाव प्रभारी होकर के Uttar Pradesh में जो महती जीत दिलाई थी बीजेपी को, इससे उनके कार्यकुशलता पर कोई सवाल खड़ा नहीं हो सकता है।
हम्म
लेकिन जाहिर सी बात है, चूंकि अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफी करीबी माने जाते हैं जेपी नड्डा, और उन्होंने बतौर कैबिनेट मंत्री रहते हुए अपने जिम्मेवारियों का बखूबी निर्वहन किया है। अब माना यह जा रहा है क्योंकि संगठन के स्तर पर बीजेपी के सामने राज्य चुनाव जो है वो एक बड़ी चुनौती के रूप में सामने है, क्योंकि केंद्रीय चुनाव में तो शानदार तरीके से शानदार जीत हासिल कर ही लिया गया है और सरकार भी बन चुकी है। तो कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि नई पारी में जेपी नड्डा भी उतने ही निखर कर सामने आएंगे जिस तरह से अमित भाई शाह ने अपनी भूमिका का निर्वहन बतौर राष्ट्रीय अध्यक्ष किया है। हालांकि राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने में अभी कुछ वक्त है, दिसंबर तक इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन इन सबके बीच कहीं ना कहीं जेपी नड्डा का जो कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में मनोनयन हुआ है पार्टी के भीतर, उसे एक संदेश देने की साफ कोशिश है कि टीम मोदी ही आने वाले दिनों में भी बीजेपी की पालनहार बनेगी। और चूंकि जेपी नड्डा सीधे सीधे अमित शाह और नरेंद्र मोदी जी के करीबी रहे हैं, इसलिए कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में इनकी भूमिका भी काफी अहम देखने को मिलेगी। कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि संगठन
संजय जी, एक बात जरा साफ कीजिए कि यहाँ पर ठीक है अभी कार्यकारी अध्यक्ष हैं और आगे चल के राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर दिसंबर के बाद वो पदभार संभालेंगे, लेकिन क्या चुनौतियां कम होगी? क्योंकि बड़ी जिम्मेदारी दी जा रही है इनको और ऐसे में अमित शाह का मार्गदर्शन भी इनके लिए बहुत जरूरी है।
यह निश्चित तौर पर, और संभवतः यही वजह रही है कि दिसंबर तक अमित भाई शाह जेपी नड्डा को पूरी तरह से अपने जैसा कार्यकुशल बना देंगे, ऐसा मान करके चलना चाहिए, क्योंकि अब उस पाठशाला के ये एक कहा जा सकता है छात्र के रूप में रहेंगे दिसंबर तक। और जाहिर सी बात है जेपी नड्डा में भी संगठन कार्य क्षमता काफी है, इनका व्यक्तित्व है, इनके व्यवहार कुशलता जो है और संगठन को किस तरह से इस्तेमाल करना है संगठन को मजबूती देने के लिए, इसमें इनको महारत हासिल है जेपी नड्डा साहब को भी। तो कुल मिलाकर के ये कहा जाएगा कि इस पारी में भी जेपी नड्डा उतने ही उत्कृष्ट होकर के निकलेंगे जिस तरह से अमित भाई शाह निकल करके आए हैं अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष कार्यकाल में। हालांकि निश्चित तौर पर 3 राज्यों का चुनाव है, काफी अहम माना जा रहा है, क्योंकि इसमें अगर शानदार जीत हासिल हो जाती है तो हमें लगता नहीं है कि बीजेपी के सामने फिर पूरे देश में बहुत बड़ी चुनौती देखने को मिल सकती है।
एक बड़ी चुनौती संजय जी यहां पर होगी, पश्चिम बंगाल की बात की जाए या केरल की बात कर ली जाए, नॉर्थ ईस्ट जोन की बात कर ली जाए, तो ऐसे में क्या कुछ इनकी रणनीति हो सकती है? क्योंकि ये संगठनात्मक रूप से बहुत अच्छा कार्य करते देखे गए और यूपी की जिम्मेदारी इनको दी गई तो बखूबी इन्होंने निभाई है।
देखिए, पश्चिम बंगाल में 2021 में चुनाव होना है। जाहिर सी बात है पश्चिम बंगाल को लेकर के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित भाई शाह ने साफ तौर पर कह दिया था कि अगला जो मिशन है वो पश्चिम बंगाल है और वहां पर लगातार बीजेपी कार्यकर्ता संघर्ष कर रहे हैं, तृणमूल कांग्रेस कार्यकर्ताओं की ओर से लगातार विरोध मिल रहा है, बावजूद इसके बीजेपी कार्यकर्ताओं के हौसले कम होते नजर नहीं आ रहे हैं।
हाँ
तो जाहिर सी बात है पश्चिम बंगाल फतेह का तो मिशन अमित शाह ने ले लिया है। यह उस दिन ही ऐलान कर दिया था जिस दिन बतौर चुनाव जीतने के बाद पार्टी मुख्यालय में पहुंचे थे अमित शाह और पीएम मोदी अभिनंदन समारोह में। उस वक्त भी अमित शाह ने साफ किया था कि अब अगला मिशन जो है वो वेस्ट बंगाल है। तो जाहिर सी बात है वहां पर जिस तरह से सीटें लोकसभा चुनाव में हासिल की है बीजेपी, उससे कहीं ना कहीं कार्यकर्ताओं में हौसला बढ़ा हुआ है। हालांकि दमनकारी नीतियां लगातार जारी है पश्चिम बंगाल में, बावजूद इसके बीजेपी कार्यकर्ताओं में हौसला किस तरह से देना है ये जेपी नड्डा के सामने एक कहा जा सकता है कि चुनौती है। लेकिन चुनौती इसलिए भी कम होती नजर आ रही है क्योंकि कार्यकर्ताओं का हौसला कहीं से भी पस्त होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। रही बात नॉर्थ ईस्ट राज्यों की, तो वहां पर तो बीजेपी पहले से ही अमित शाह की जो नीति रही है, रणनीति रही है, उसे काफी कुछ हासिल करने में सफल रही है।
कुल मिलाकर के केरल की बात की जाए तो केरल में भी निश्चित तौर पर हमें लगता है कि बीजेपी का जो मिशन है वो लगातार जारी है और संभवतः यही वजह है कि चुनाव जीतने के बाद प्रधानमंत्री मोदी भी वहां पहुंचे थे केरल में और एक संदेश देने की कोशिश की थी। तो कुल मिलाकर के पूरे भारत में जो परचम लहराने का, जो कमल खिलाने की जो कवायद है, उसमें कहीं ना कहीं जेपी नड्डा भी सफल होंगे, ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि अमित शाह का उनको मार्गदर्शन लगातार मिलता रहेगा और अमित शाह ने ये साबित कर दिया है कि संगठन के स्तर पर कार्यकर्ताओं को किस तरह से चुस्त दुरुस्त करके शानदार जीत हासिल की जा सकती है। जी
ठीक है संजय जी, एक चीज और बेहद महत्वपूर्ण है, सीएम योगी पहुंचे हैं, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा भी वहां पर पहुंचे हैं। ऐसे में यूपी को लेकर के किन किन बिंदुओं पर महत्वपूर्ण बातें हो सकती हैं, क्योंकि अपने आप में यूपी बड़ा राज्य है और कहीं ना कहीं देश की सत्ता पाने में यूपी का अहम रोल है।
जी हाँ, निश्चित तौर पर यूपी को लेकर के सीएम yogi adityanath भी काफी सक्रिय हैं, क्योंकि यहाँ पर तो मिशन 2022 की बात होगी, उसके पहले 2021 में पश्चिम बंगाल का रण होगा। पश्चिम बंगाल के जीत से काफी कुछ तय होगा। Uttar Pradesh की जहां तक बात कर ली जाए तो सरकार और संगठन दोनों स्तर पर लगातार काम चल रहा है। आप देख रहे हैं कि सीएम योगी किस तरह से एक्शन के मूड में है, लगातार अधिकारियों के नकेल कसे जा रहे हैं, एक एक योजनाओं का खुद वो समीक्षा कर रहे हैं। 21 जून से वो खुद मंडलीय समीक्षा के दौर में जाने वाले हैं। कुल मिलाकर के ये साफ संकेत देने की कोशिश हो रही है कि न सिर्फ केंद्र की सरकार बल्कि प्रदेश की सरकार भी अपने चुस्त दुरुस्त कार्य प्रणाली के जरिए जनता में एक अच्छा खासा पैठ बनाएगी। यानी कोशिशें लगातार जारी है, इसमें सफलता संभवतः कहा भी जाता है ओम आदित्य की जो मेहनत करता है उसको ही सफलता हासिल होती है।
जी
दूसरे सियासी दलों ने जिस तरह से हाथ खड़े कर दिए हैं और केवल और केवल सरकार की आलोचना करना, इसके अलावा कोई सामने मार्गदर्शन नहीं है कि आखिर विपक्षी दल क्या कुछ करेंगे सत्ता में आने के बाद। तो इस तरह का सवाल जनता भी तलाशती है विपक्षी दलों से, लेकिन उसका कोई जवाब जनता को नहीं मिल पा रहा है और संभवतः यही बड़ी वजह रही कि प्रचंड बहुमत इस बार।
जी, तो कुल मिलाकर के देखा जाए संजय जी तो बड़ी जिम्मेदारी के तौर पर अब जेपी नड्डा को दे दी गई है बड़ी जिम्मेदारी। देखना ही होगा कि इस चुनौती और जिम्मेदारी को बखूबी कैसे अमित शाह की तरह वो निभाते हैं, ये देखना बेहद अहम होगा। संजय राजन जी, हमसे जुड़ने के लिए, इस पर चर्चा करने के लिए आपका शुक्रिया।